हेलो गाइस, राधे राधे सभी को। यूट्यूब फैमिली कैसे हो मेरी यूट्यूब फैमिली? देखो मैं सुबह का खाना बना रही हूँ बच्चे स्कूल में जाने से पहले। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे अभी खाना बन रहा है क्योंकि बच्चे स्कूल में जाएंगे तो मैं उनके लिए आज सुबह की क्लिप ऐड कर दी कि आप लोगों का मैं सुबह दिखाऊं, गैस पे खाना बनाती हूँ बच्चों के लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, बच्चे का खाना बना के उनको पैक करके फिर सबसे पहले मैं मेरी खाने के नहीं बनाती, अपने डोगी के लिए बनाती हूँ। सबसे पहले बच्चों के लिए बनाती हूँ, फिर डोगी के लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, बच्चों की तो मैंने ऐड कर दी, अब मैं डोगी के लिए बनाऊंगी। तीन चपाती बहुत रहती है उसको, उसको थोड़ी मोटी बना के देती हूँ डोगी को कि हाँ अच्छे से उसका पेट भर जाएगा, क्योंकि एक टाइम ही सुबह एक टाइम शाम को ही डालते हैं, हम बार बार नहीं डालते। दिन में बच्चे रहते तो कुछ खा लेता है तो उसको डाल देते हैं, वैसे नहीं डालती मैं, इकल्ली रहती हूँ तब, क्योंकि उसकी आदत ख़राब पड़ जाती है फ्रेंड। जब भी हम कुछ भी खाते हैं तो वो फिर इधर उधर ताका झाकी करता रहता है, च्याऊँ म्याऊँ करता रहता है, इसलिए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये दूर से बना रखी है तो साफ क्लियर नहीं आ रही। प्लीज़ कमेंट में भाई बताना आप लोगों को किसी को अच्छा नहीं लगे तो, कि ऐसे दूर से अच्छी नहीं लग रही है तो। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं उसको भी जैसे हमारी सेकते हैं ना चूल्हे पे, ऐसे ही सेक सेक के खिलाती हूँ, कच्ची नहीं खिलाते हम हमारे डॉगी को भी। कि कई ऐसे कर देते ना कि भाई कम कुत्ते को तो ऐसे भी डाल दे, थोड़ी बहुत कम चलती है। हम उसको अच्छे से जैसे हम खाते हैं ना वही खाना हम खिलाते हैं। हम जैसे कोई भी चीज़ खाएंगे तो उसको भी वही डालते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मेरा सुबह का ये काम सारा अभी कुछ भी नहीं किया है, बस रोटियां बना रही हूँ बच्चों के लिए, क्योंकि सुबह जल्दी बस आ जाती है इनकी। देखो बिल्कुल लाइट जला रखी है फिर भी कितनी रोशनी कम आ रही है, क्योंकि बहुत जल्दी बस आने के कारण से अंधेरा रहता है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मेरी उस तीन चपाती बन गई हैं। अब मैं डॉगी को खिलाऊंगी सबसे पहले, उसके बाद में और खाना बनाऊंगी। उसको डाल के आ जाऊंगी फ्रेंड्स, गरम गरम, उसको भी सर्दी नहीं लगती, गरम खा लेता है तो, क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ तो बहुत, राजस्थान में बहुत ज़्यादा सर्दी है। आप कहाँ कहाँ से मेरी वीडियो देखते हो, पसंद करते हो, एक बार कमेंट में ज़रूर बताना किसके यहाँ सर्दी ज़्यादा हो रही है। हमारे यहाँ राजस्थान में तो बहुत भयंकर सर्दी हो रही है।
सात आठ दिन से तो धूप बिल्कुल भी नहीं है। ये देखिए फ्रेंड्स, तीन चपाती बन गई है मेरी। ये जो हमारे डोगी के लिए है। ये देखिए फ्रेंड, मैं उसको डाल के आ गई हूँ। बच्चों का हो गया। देखो बच्चों ने कैसा बुरा हाल करके गए हैं खाना खा के। देखो अभी मेरा पूरा काम ऐसे कैसे बिखरा पड़ा है, मैंने झाड़ू भी नहीं लगाई है अंदर। ये देखिए ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा बाहर का काम हो गया। ये नौ बजे की क्लिप है मेरी। नौ बजे के बाद में मैंने बाहर का काम कर दिया था। इसके अंदर जो पाडी है उसको बांधते हैं, इसमें हम सानी रखते हैं। सूखा चारा है ये ये मेरा बाहर का हो गया काम। और ये देखो, ये इसको अंदर बाँध रखी है क्योंकि आगे देखो कितना कोहरा छाया हुआ है, कुछ नहीं दिख रहा है फ्रेंड्स, कितना ज़्यादा कोहरा है। ये हो गया, बहुत ज़्यादा कोहरा है फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा कोहरा है। और ये देखिए दस बजे की क्लिप है ये मेरी, और ये दस बजे के बाद में कोहरा कम हो गया है, तो इतना कोहरा नहीं है। ये अंदर का मेरा झाड़ू पोछा हो गया। ये देखिए अंदर किचन भी क्लीन कर दिया, खिड़की नहीं लगी है फ्रेंड्स। सभी किचन में बहुत सारा काम बाकी है। आप लोगों को आज मेरी सिलाई का काम दिखाती हूँ। देखो कितना सारा कपड़े इकट्ठे पड़े हैं। ये प्रेस ऑन रहती है। ये बाथरूम है, बाथरूम की भी सफाई हो गई, मैंने नहा लिया। और ये देखिए कि ये बेडरूम है, बेडरूम की भी सफाई हो रखी है। ये कपड़े सिलने के लिए रख दिए काट के, और ये अच्छे से सफाई करके जचा दिया। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा पूजा रूम है, जिसकी मैं गुरुदेव जी की बताती रहती हूँ, वही हमारे गुरुदेव जी हैं ये समर्थ सतगुरु श्री रामलाल जी सियाग। इनका ध्यान करते हैं तो बहुत अच्छा आनंद लगता है। देखिए फ्रेंड्स, ये अंदर पूजा रूम है, वो हमारा थोड़ा अंदर है तो यह रोशनी कम रहती है। मैंने वैसे ही जीरो वाइट वाली लाइट जला रखी है। ये हमारा जीना है और ये मेन गेट तो ये है हमारा। ये गेस्ट रूम है, इसके अंदर थोड़ा सा बाजरा है इस कट्टे में, ये टंकी में नहीं डाला है हमने, डालेंगे फ्रेंड्स, एक अल्ली से तो डल नहीं पाता। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा बाहर का है, अभी कच्चा है पूरा माहौल। देखिए पूरा कच्चा है अभी तो, अच्छे से डन चार बाउंड्री होती है वो भी अच्छे से नहीं लगी, ऐसे ही पड़ा है फ्रेंड्स। बस रहने के लायक घर हुए हैं अंदर से, बाहर का काम वैसे कंप्लीट है, इसको भी करवाएंगे। ये बाहर की पौड़ी है, कितनी लंबी चौड़ी है। ये देखिए फ्रेंड्स, फिर ये मेन गेट आ गया। ये बरामदा है, ये जो होद है इसमें एक महीने का पानी स्टोर करके रखते हैं। इतना बड़ा है ये पूरा, जितना हमारा ये बरामदा है उतना ही बड़ा हमारा पानी इकट्ठा करके रखते हैं इसमें। ये देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को इसका पूरी लेंथ दिखा रही हूँ मैं, नहीं आ रही इस कैमरे के अंदर। और देखो फ्रेंड्स, ये हमारी इधर आ गई मैं। एक पीछे भी हमारी गैलरी है, जहाँ से ये पैप आ रखे हैं ना, ये उधर भी एक गैलरी है छोटी सी। देखिए, अब मेरा तीन बज गए हैं, सारनी का टाइम हो गया है, पाड़ी को डाल रही हूँ मैं सारनी। ये छोटी मुन्नू है। और अब इसके लिए हरा चारा काटेंगे फ्रेंड्स, मैंने इसकी चाट को बंद कर दिया है क्योंकि सब बोलते हैं तूने बहुत मोटी कर दी इसको। कुछ तो ये इसकी माँ चली गई तो उसके लिए ये ऐसे चा चा करती रहती है पूरा दिन। कुछ इसकी चाट बंद कर दी मैंने तो बहुत कमज़ोर हो जाएगी भी ये। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम कटिंग करेंगे। ये सैन निकालेंगे पार्टी के लिए हरा चारा। इसके लिए ये बेटी आ गई, इसको बड़ा चाव है काटने के लिए। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसमें गहरे लगाऊँगी, बेटी काटेगी। इसको बहुत अच्छा लगता है, मज़ा आता है इसको, चुलबुली को। हम बोलते भी रहते हैं, बेटा हम काट देंगे, नहीं काटने देती हमें ये। अपने आप मज़े से काटती रहती है। ये देख फ्रेंड्स, एक हाथ से फेरती है हमारी बेटी, बड़ी वो हो गई है, ली हो गई है एकदम से, कि काट देगी, बॉडी बिल्डर है हमारी। ये मैं उसके नीचे ही लगा दूँगी क्योंकि डालना नहीं पड़ेगा बाद में, उसमें इकट्ठा होता रहेगा। ये देखो, ये अपने स्टाइल से रखेगी और इसमें ही पड़ता रहेगा, डालना नहीं पड़ेगा मेरे को। फिर मैं इसको उठा के और डाल दूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा ही लाते हैं क्योंकि इतना ही है, खेतों में ज़्यादा पानी नहीं होने की वजह से हमारे यहाँ कमी होता है। ये चलता रहेगा, ये काटने लगाती रहूँगी। इसमें कुछ नहीं करना होता फ्रेंड्स, बिल्कुल आगे चल चलता है वो भी बिल्कुल फास्ट फास्ट चलता है और पीछे से हमें कुछ नहीं करना, बस हल्के हाथों से इसको धकेलना होता है। किसके यहाँ पशुपालन कौन कहाँ से देख रहे हैं, प्लीज़ एक बार देखो तो सही मेरी वीडियो को कौन लाइक करता है, एक बार कमेंट तो ज़रूर करा करो कहाँ से देख रहे हो आप लोग। ये देखिए फ्रेंड्स, कटिंग आराम से करती है, देखो कितनी स्लोली स्लोली चलाती है ये, बड़े प्यार से स्लोली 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 स्लो चलाते चलाते काट देती है ये। हम बोलते भी रहते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे ज़बरदस्ती ले लिया, चिल्ला रही है ये कि नहीं नहीं को दे दो, इसने ले लिया। बस अब मैं अपना डाल दूंगी उसको, वो चीख रही है। ये आओ फ्रेंड्स, आप लोग भी खा लो, समोसे लेके आया बेटा, दूध लेके आया था तब, तो ये समोसे आ गए हैं गरम गरम, आप लोग भी खा लो।
ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने डाल दिए हैं, इसमें चटनी मिक्स कर दूँगी। खा के आया है और हमारे दोनों मम्मी बेटियों के लिए लेके आया है। ये देखिए जो हमारे गुरुदेव जी हैं, इनको हम भोग लगाते हैं। फ्रेंड्स, हम खाएँ हमारे गुरुदेव जी को ज़रूर खिलाएँ, तब हम कुछ खाते हैं, नहीं खाते फ्रेंड्स। देखो इन, इनको खिला के फिर हम खाएँगे। अब हम बैठ के खा रहे हैं। फ्रेंड्स, आप भी आ जाओ, आप भी खा लो। ये देखो अब हमारे पाँच बज गए हैं फ्रेंड्स। ये देखो कोहरा अभी से पाँच बजे ही कोहरा छा गया चारों तरफ। देखो कितना कोहरा जैसा हो गया। ये भाई साहब खड़े हैं, इसको खोल नहीं रहे कल से, क्योंकि ये बहुत परेशान करता है बहन को। बेटी बहुत परेशान रहती है इससे, उसको तो दो मिनट भी नहीं करने देता, खड़ी नहीं रहने देता, जबकि जब गिरा देता है झपट्टी मार के। ये देखो मैडम जी इस पर पाड़ी के पीछे लगी रहती है। ये देखो, नहीं तो किसी को कुछ कहने देती इसको, ये अपने मन मर्जी से करती रहती है, मियाँ मियाँ मियाँ। ये फ्रेंड्स कितना कोहरा हो गया, कितनी जल्दी। कुछ नहीं। अब मैं शाम का ये बाजरे की रोटी है। आ जाओ फ्रेंड्स, किस किस को अच्छी लगती है बाजरे की रोटी, आ जाओ आप भी खा लो। ये देखो फ्रेंड्स, यहाँ लाइट नहीं है, वैसे ऐसे टेम्परेली काम चला के बना रखा है। प्लीज़ सपोर्ट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि काम कंप्लीट तभी होगा, कुछ आगे का सिस्टम चलेगा। ये देखो अंधेरे में भी नहीं दिखता है फ्रेंड्स। खाना तो बनाते हैं लेकिन इतना अच्छा मज़ा नहीं आता है बनाने में, क्योंकि अंधेरे में तो ऐसा ही वो ही है कि बस टोटल पूर्ति करनी होती है। और बाजरे की रोटी में बहुत सारा टाइम लगता है, बहुत सारा ईंधन जलाना पड़ता है, तब जाके बाजरे की रोटी सिकती है अच्छे से। हमें तो टाइट टाइट रोटी है बाजरे की, करारी करारी जो कटड़ पटड़ करती है, चबती है, वही अच्छी लगती है फ्रेंड्स। आपको किस किस को लगती है बताना कमेंट करके। ये देखो फ्रेंड्स, ये बेटा वीडियो बनाने में व्यस्त रहता है, ये कैमरे के सामने नहीं आता है। ये बेटा बोल रहा है मम्मा हाय तो कर दो। <laughs> बेटा काफ़ी देर से लग रही हूँ मैं। ये वो हाँ जल जल के बाहर आ जाती है, क्योंकि वो वैसे वाली लकड़ी तो है नहीं। ये धा जो सरसों के नीचे से निकलते हैं ना, हमारे यहाँ तो इनको दासा बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोलते हैं कमेंट करके बताओगे तभी पता लगेगा किस किस के यहाँ क्या क्या बोलते हैं। ये बाजरे की रोटी बना रही हूँ मैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी गोल मटोल बन जाती है ये। धीरे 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 करके बनाने। ये लाइट नहीं होने की वजह से अच्छे से दिख भी नहीं पा रहा कितनी क्या वीडियो है, नहीं बन रही है। ना फ्रेंड्स, ऐसा ही है। आप लोगों तक अपनी यूट्यूब फैमिली है, चलता है, दिखा देते हैं कि ये ये है। वैसे फ्रेंड्स, कुछ अच्छे से मज़ा नहीं आ रहा इसमें, क्योंकि यहाँ लाइट नहीं है तो आप लोगों को अच्छे से दिख नहीं रहा होगा कैसे बनाते हैं बाजरे की रोटियाँ। सबसे पहले हमारा काम होता है, हम डोगी के लिए बनाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे आठ बज गए हैं शाम के और ये मैंने सलवार से लिए। एक को एक प्लेट देख लो कितनी इक्वल आती है। ये थोड़ा सा कपड़ा कम पड़ गया था बेल्ट में, दूसरे रंग का डाली। ये देखो मेरा pahuncha design, new pahuncha design decoration करके बनाया है। बहुत अच्छे अच्छे पोचा।